चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन को क्लिक करें।
हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग। Welcome back to another video. Friends, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं class 10th maths chapter 3। Chapter 3 का हम 3.4 कर रहे हैं, जिसका पहला प्रश्न हमने करवा दिया था। अगर नहीं किया तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके जरूर देख ले। थ्री पॉइंट प्रश्न चैप्टर 3 2 1 सारी प्लेलिस्ट बना रखी है एकदम व्यवस्थित ढंग से, ठीक है, क्रमशः बना रखी है, तो आप वो जरूर देखें, तभी आपको ये प्रश्नावली धीरे धीरे समझ में आती रहेगी। वो नहीं की तो ये आपको थोड़ी समझ में ना आए, ठीक है, पहले वो जरूर कर लें। अब आज हम बात करेंगे 3.4 का जो दूसरा प्रश्न है उसके प्रश्न करने वाले हैं, ठीक है। तो सीधा शुरू करते हैं। देखो 3.4 में यहाँ पर देखिए प्रश्न पढ़ते हैं। प्रश्न कहता है, निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरणों के युग्म बनाइए और उनके हल ज्ञात कीजिए। क्या करने हैं, ध्यान से पढ़ना, मैं एक एक शब्द समझा रहा हूं। निम्न समस्या, क्या समस्या है, ये रही समस्या। पहला प्रश्न, दूसरा प्रश्न, जो भी आपको समस्या दे रखी है ये समस्या है। उनके समीकरण युग्म बनाने, मतलब इन समस्याओं से आपको दो समीकरण बनाने पड़ेंगे, उन्हीं को तो समीकरण युग्म कहते हैं। फिर उनके हल भी ज्ञात करो भाई, उनके हल ज्ञात करो, वो भी किस विधि से, विलोपन विधि से। तो विलोपन विधि को इस चैप्टर 3.4 में ज्यादा महत्व दे रखा है, क्योंकि प्रतिस्थापन हमने 3.3 में कर दी थी, तो यहाँ पर अपन को विलोपन विधि से ही इनके सरल निकाल सरल करना है इनको और हल निकालना है। तो पहला प्रश्न करते हैं सीधा। पहला प्रश्न देखिए, यदि हम अंश में एक जोड़ दे तथा हर में एक घटा दे तो भिन्न एक में बदल जाती है। समझ गए? नहीं समझे? वापस समझाता हूं। देखिए पहले तो मैं ये बताता हूं आपको कि एक भिन्न क्या होती है। भिन्न, भिन्न हम ऐसे लिखते हैं, भिन्न क्या होती है कि भाई पांच बटा सात एक संख्या लिख दी, ये क्या है पांच बटे सात, ये भिन्न है, इसका मान होगा कुछ ना कुछ दशमलव में हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो इसका मान है, तो ये एक भिन्न है, ठीक है। तो अब इस भिन्न में क्या करना है, ये क्या है, ये क्या होता है, ये होता है अंश, क्या होता है अंश, ठीक है, और ये क्या होता है नीचे हर, तो अंश और हर को ही तो भिन्न बोलते हैं, समझ गए आप। तो आपको क्या करना है कि अंश में एक जोड़ना है, हर में एक घटाना है, और जो मान आता है वो एक हो जाता है। ऐसा कुछ प्रश्न कह रहा है। ये एक समस्या है, इसको सरल करना है, फिर हमें एक्स और वाई के मान निकालना है। तो हम इसी प्रकार करेंगे। तो यहाँ हम सबसे पहले ना एक मानेंगे, क्या मानेंगे, देखो यहाँ पर मैं आंसर लिखता हूं, माना भिन्न। देखो राइटिंग पे मत जाना भाई, राइटिंग अपनी थोड़ी खराब है, ठीक है। तो भिन्न का अंश, जो अंश है वो हम मान लेंगे x, और इसी प्रकार भिन्न का जो हर है वो हो जाएगा y। यहाँ पर लिख देना भाई भिन्न का हर, समझ गए। अब देखो, अब प्रश्नों को पढ़ो, जो कंडीशन दे रखी है, जो समस्या दे रखी है, उसको सरल करते हैं धीरे धीरे, जैसा प्रश्न करेगा वैसे। आप चाहो तो उसको अंश को y मान सकते हो, हर को x मान सकते हो, कुछ भी p q s t कुछ भी मान सकते हो, ठीक है। जो मानोगे उसके हिसाब से चलेंगे, फिर हम उसको आंसर में तब्दील कर देंगे। देखिए यहाँ पर कंडीशन वन क्या दे रखी है, कंडीशन वन कहता है कि यदि अंश में एक जोड़ दे तो अपना अंश क्या है, अंश है x, तो उसमें एक जोड़ दो ना, क्या समस्या है। उसके बाद हर, हर में क्या देखा है कि हर में से एक घटा दो, ये लो घटा दिया, ये एक भिन्न ही तो है। अगर अंश में कुछ जोड़ दे घटा दे, जैसा प्रश्न कहता है वैसा कर रहे हैं, ठीक है ना। और हर में भी ये घटा दिया, चलो ठीक है। इससे होता क्या है, इससे मतलब बराबर का चिन्ह आ गया, होता क्या है मतलब बराबर, तो होता यह है कि ये जो भिन्न है वो वन में कन्वर्ट हो जाती है, मतलब कि जो भिन्न होगी, जैसे पांच बटा सात है, हमने ऊपर, जैसे मैं आपको इसी में एग्जाम्पल बता दूं कि ऊपर मैं है ना, ऊपर ऊपर मैं पांच जोड़ देता हूं, ठीक है, ये पांच जोड़ दी, समझ गए। और नीचे मैं क्या करता हूं, आठ जोड़ देता हूं, क्या जोड़ देता हूं, आठ। तो इससे क्या होगा, ये कितना हो जाएगा, पांच और पांच दस, ठीक है, और ये आठ सात कितना हो जाएगा, पंद्रह। तो ये जो भिन्न है वो कट जाएगी, वो क्या हो जाएगी, दो बटे तीन में बदल जाएगी, समझ गए। ऐसे ही ये भी कोई मान है जिनको हम एक जोड़ने और एक घटाने से एक आ रहा है, मतलब कि हो सकता है पांच बटे पांच बन जाए, हो सकता है सात बटे सात बन जाए, कुछ ना कुछ बन रहा है तो वो कट रहे हैं आपस में, समझ गए, ऐसा हो रहा है। तो हमने एक बना दिया, ये अपनी पहली कंडीशन। अब हम क्या करेंगे, वज्र गुणन, इसको सरल करेंगे तो वज्र गुणन में क्या होगा, नीचे कुछ नहीं है तो नीचे एक हो गया, ठीक है। अब वज्र गुणन में क्या होता है कि जो ये नीचे वाला हर है ये इसके अंश से गुणा होगा और ये जो हर है वो इसके अंश से गुणा होगा, यही होता है वज्र गुणन में। तो कर दो ना, देखो यहाँ पर एक बटा एक है, मतलब एक का गुणा कराना है दोनों तरफ, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऐसी की ऐसी संख्या लिख देंगे तो x प्लस वन बराबर x minus sorry y minus one, y minus one, समझ गए। तो ये अपनी संख्या आ गई, क्योंकि एक का गुणा करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखो सरल कर देते हैं, सरल ये कर देंगे कि भाई x प्लस सॉरी ये y प्लस का था, इधर माइनस में आ जाएगा, तो ये x माइनस वाई बराबर ये माइनस का वन यहाँ पर लिख दिया, और ये जो प्लस का वन है वो भी इधर आ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो ये माइनस का वन एक और हो जाएगा। तो इसका सही सरल क्या रूप हो जाएगा, x माइनस वाई बराबर माइनस दो, समझ गए। तो ये क्या हो गया, ये अपना एक समीकरण हो गया, एकदम सरल समीकरण बन गया। इसको समीकरण एक लिख देते हैं। अब इसी प्रकार हम क्या करेंगे, अब समीकरण दो बनाएंगे। वो कैसे बनेगा, वो बनेगा अपने कंडीशन दो से। किससे बनेगा, कंडीशन दो से। तो ये कर लेते हैं, यहाँ पर कंडीशन दो लिख देते हैं। इसको मैं मिटा देता हूँ क्योंकि ये अपने आपको समझाने के लिए किया था, कोई काम का नहीं है अभी, इसको मैंने मिटा दिया। अब लो कंडीशन दो क्या कहती है, कंडीशन दो। वो कहती है कि यदि हर में एक जोड़ दे तो एक बटा दो हो जाती है, तो हर मतलब अंश की बात नहीं कर रहा है, तो अंश तो अंश ही रहेगा, मतलब x तो x ही रहेगा, लेकिन हर जो y था उसमें हम क्या कर रहे हैं, एक जोड़ रहे हैं, जोड़ दिया। तो इससे हो क्या रहा है कि जो भिन्न है वो एक बटे दो में बदल जाएगी। ये लो एक बटे दो में बदल जाएगी। अब फिर से इसको सरल करेंगे, उसके लिए क्या करेंगे, वज्र गुणन करेंगे। ये दो इस x से गुणा हो जाएगा, ये y प्लस वन इस एक से गुणा हो जाएगा, तो कर लो गुणा। तो ये दो जब x से गुणा होगा तो यहाँ पर टू एक्स हो जाएगा और बराबर में ये एक इंटू वाई प्लस वन होगा तो ये y प्लस वन ही होगा, क्योंकि एक से गुणा कराने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखो क्या होता है, यहाँ पर इस y को इधर लेके आ जा रहा हूँ, क्यों लेके आ रहा हूँ मैं आपको बताता हूँ। देखो ये माइनस का y हो गया क्योंकि वहां पर प्लस का था, यहाँ पर माइनस का हो गया और ये प्लस का वन चल रहा है। अब देखो समीकरण दो बना देते इसको। अब मैं आपको समझाता हूं कि मैंने ऐसा क्यों किया। ये समीकरण दो, देखो भाई यहाँ पर x का पद है, यहाँ पर y का पद है और बराबर का साइन है, उसके बाद एक अचल संख्या है। ऐसा कैसे मैंने क्या किया, यहाँ x का पद हो गया, फिर y का पद हो गया, फिर बराबर का साइन हो गया और फिर अचल संख्या हो गई। तो जिस क्रम से मैंने इसको लिखा है उसी क्रम से मैंने इसको भी लिखा है। संख्या अलग होगी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन क्रम बराबर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि विलोपन में यही सबसे इंपॉर्टेंट होता है। अब देखो भाई, अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे इसको विलोपन विधि से सरल करेंगे। तो मैंने दोनों समीकरण को एक ऊपर ऊपर नीचे रख देता हूँ। विलोपन विधि में आपको पता है ना, विलोप करना होता है किसका, किसी भी एक चर का, जो चर आसानी से कट सके उसको कटा देते हैं, विलोप कर देते हैं। और उनके गुणांक भी समान करने पड़ते हैं, अगर नहीं हो तो गुणांक समान करने पड़ते हैं। यहाँ पर देखो x का जो गुणांक है वो एक है और यहाँ पर x का गुणांक दो है। अगर यहाँ पर y का गुणांक देखो तो एक है, यहाँ y का गुणांक एक है, तो इसका मतलब y का गुणांक हम आसानी से काट सकते हैं, तो हम y को ही काटेंगे, ठीक है। तो ये लीजिए भाई समीकरण एक और समीकरण दो को मैं व्यवस्थित क्रम से रूप लिख रहा हूं। तो ये हो गया x माइनस वाई बराबर माइनस का दो और यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स माइनस वाई बराबर का प्लस का वन लिखा हुआ है तो प्लस का वन लिख दिया। ये समीकरण एक हो गया, ये समीकरण दो हो गया, समझ गए। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, देखते हैं जोड़ना पड़ेगा या घटाना पड़ेगा। ये दोनों माइनस के हैं तो इसको घटाना पड़ेगा ताकि इसका चिन्ह चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर मैं लिख दूंगा घटाने पर, ठीक है। घटाने से क्या होगा, ये प्लस का था माइनस हो जाएगा, ये माइनस का प्लस हो जाएगा, ये प्लस का माइनस हो जाएगा। अब ये प्लस माइनस तो कट गए, वाई तो कट गया पूरा ही। यहाँ पर x माइनस टू एक्स क्या हो गया, x माइनस टू एक्स और बराबर में क्या हो जाएगा, minus two minus one, minus two minus one. अब देखो भाई, अब मैं इसको यहाँ पे कर रहा हूँ, देखो ध्यान से देखना। अभी x और माइनस टू एक्स कितना हो गया, माइनस का x, क्यों? क्योंकि x माइनस का जो x था वो बड़ा था, जो साइन है टू ये बड़ा है तो माइनस का चिन्ह आएगा। उसके बाद बराबर का साइन कर देते हैं, ये लो बराबर, और ये माइनस टू माइनस वन दोनों जुड़ गए तो ये माइनस का थ्री बन जाएगा, ठीक है। तो देखो माइनस से माइनस भी कट गया, तो बचा क्या, x बराबर तीन। क्या बचा, x बराबर तीन। ये अपना समीकरण तीन हो गया और इसमें x का मान निकल गया तीन, मतलब अंश अपना आ गया तीन। अब हम ज्ञात करेंगे हर, हर कैसे ज्ञात करेंगे, किसी भी समीकरण में x का मान तीन रख दो, चाहे समीकरण एक में रखो या समीकरण दो में रखो, समझ गए। मैं समीकरण एक में रख रहा हूँ क्योंकि ये समीकरण सरल है, इसमें हम x का मान रखेंगे तो y का मान आसानी से आ जाएगा। तो अब y का मान रख देते, x का मान रख देते हैं। तो समीकरण एक में x का मान रखने पर ये लाइन लिखना जरूर है। क्या लिखना है कि समीकरण तीन का मान या समीकरण x का मान समीकरण एक में रखने पर, ये लाइन लिखना जरूरी है, लिख देंगे। ये हमने यहाँ पर लिख दी, मान लो। अब हम क्या करेंगे, मान लगा देंगे, x की जगह हम तीन लिख देंगे और y माइनस का y ऐसे कैसे और बराबर में माइनस का दो ऐसे कैसे, समझ गए। अब इसको आगे सरल करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये ये तीन जो प्लस का था वो इधर माइनस में आ जाएगा, ठीक है। तो माइनस का y यहीं रहेगा और बराबर में माइनस तीन माइनस दो, ठीक है। अब ये दोनों जुड़ के क्या बन जाएंगे, y का मान आ जाएगा माइनस का पाँच, समझ गए, सॉरी प्लस का पाँच, क्यों, क्योंकि ये माइनस इस माइनस को काट देगा, समझ गए। यहाँ पर भी माइनस था, यहाँ पर भी माइनस था, दोनों माइनस माइनस कट गए, तो क्या बन गया, प्लस का पाँच। क्या मान हो गया y का, प्लस पाँच, ठीक है। अब ये x और y के मान निकालना इस प्रश्न को खत्म नहीं करता है, क्योंकि प्रश्न को अब वापस पढ़ेंगे हम तो यहाँ पर देखिए प्रश्न क्या कहता है, प्रश्न कह रहा था कि जो आ, वह भिन्न ज्ञात कीजिए। क्या कह रहा है, वह भिन्न ज्ञात कीजिए। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है वह भिन्न ज्ञात कीजिए, तो हमें भिन्न x और y माने थे तो हम x और y के मान लगा देंगे। तो हमारे x का मान तो आ गया, मतलब अंश का मान आ गया तीन और हर का मान आ गया पांच। तो ये वो अभिष्ट भिन्न है, क्या कहेंगे, अभिष्ट, अभिष्ट भिन्न, भिन्न, समझ गए। ये हमारा आंसर भी हो गया कि तीन बटे पांच लिखना है, सिर्फ x और y के मान निकालना मत, यहाँ पर x और y का मान लगा के जो भिन्न ज्ञात करनी थी वो भिन्न हमने ज्ञात की तीन बटे पांच। क्या ये गलत तो नहीं है, इसको भी सरल कर सकते हैं। देखो तीन बटे पांच है, तीन में एक जोड़ना है, पांच में एक घटाना है, तो तीन में एक जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा चार, और पांच में से एक घटा देंगे तो चार, चार बटे चार क्या बन जाएगा वन, समझ गए। और जो दूसरी कंडीशन है उस पर देखो अंश में कुछ नहीं करना है तो तीन का तीन रखेंगे और हर में एक जोड़ दो तो पांच प्लस एक छह हो जाएगा। तो तीन बटे छह जब हम करेंगे तो इसका आंसर एक बटे दो ही तो आएगा। तो यही तो कह रहा है कि भाई एक घटाते हैं एक जोड़ते हैं हर में तो एक बटा दो हो जाती है, तो एक बटा दो हो रही है। तो इसका मतलब हमारा जो सवाल है, जो हमने मान ज्ञात किया एक्स और वाई के, वो एकदम सही है, और जो भिन्न निकाली हमने तीन बटे पाँच वो एकदम सही है, क्योंकि कंडीशन जब हम रखते हैं तो वो सेटिस्फाई करती है, ठीक है, संतुष्ट करती है। तो हम कहेंगे कि इसका जो भिन्न का मान है वो तीन बटे पाँच है। अब इसी प्रकार हम दूसरा प्रश्न करेंगे, थोड़ा फास्ट करेंगे, ठीक है ना। पहले प्रश्न जो होते हैं मैं उसको बहुत ही आराम से समझाता हूँ, अब मैं थोड़ा फास्ट चलूंगा। तो चलो दूसरा प्रश्न कर देते हैं। दूसरा प्रश्न क्या कहता है, पांच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी। देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है, ये प्रश्न ऐसे बहुत आते रहेंगे आगे भी। नूरी, नूरी एक लड़की है और सोनू भी एक लड़की है, दो लड़कियां हैं जिनकी आयु के बीच में कंपैरिजन हो रहा है, तुलना हो रही है। जो नूरी कहती है कि पांच साल पहले नूरी जो थी वो सोनू की आयु की तीन गुनी थी, तो बड़ी कौन हुई मेरे को बताऊं, सोनू की तीन गुनी होगी मतलब नूरी होगी, तो नूरी सोनू से भी तीन गुना बड़ी थी, ठीक है ना, वो भी पांच साल पहले, आज नहीं, पांच साल पहले वो तीन गुना बड़ी थी। और दस वर्ष पश्चात, आज से दस साल बाद नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी, समझ गए। तो नूरी और सोनू की आयु ज्ञात कीजिए। देखो जो ज्ञात करना होता है ना वो ही हम मानेंगे। ऐसे प्रश्नों में ये ध्यान रखना कि जो हमें ज्ञात करना है, जैसे मैं यहाँ पर आंसर लिखता हूं तो हमें क्या ज्ञात करना है, नूरी और सोनू की आयु। तो हम क्या करेंगे, माना नूरी की वर्तमान आयु, ठीक है, क्योंकि वर्तमान आयु ही पूछा हमें, वर्तमान आयु क्या हो गई, वर्तमान आयु। राइटिंग पे मत जाना भाई, ठीक है, अपनी राइटिंग थोड़ी खराब है। एक्स वर्ष, देखो सालों में बात होगी क्योंकि उम्र सालों में ही निकालते बनती कोशिश, ठीक है। और यहाँ पर भी लिखा हुआ है देखो तीन वर्ष पश्चात, दस वर्ष पश्चात, पांच वर्ष पश्चात, ऐसा लिखा हुआ है ना, तो वर्ष में बात हो रही है। और इसी प्रकार दूसरी लड़की कौन है, सोनू, तो हम ऐसे लिखेंगे सोनू, सोनू की आयु क्या हो जाएगी, हम मान लेंगे सोनू की वर्तमान आयु जो है वो वाई वर्ष है, समझ गए, ये लो वाई वर्ष हो गई। अब क्या कह रहा है, अब ये कह रहा है कि कंडीशन दे रहा है कि पहली कंडीशन ये है, दूसरी कंडीशन ये है, तो इससे हमें दो समीकरण ज्ञात करने हैं। चलो निकाल लेते हैं। कंडीशन पहली क्या है, कंडीशन फर्स्ट है, कंडीशन फर्स्ट पहली कहती है पांच वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी थी। तो देखो आज अगर सोनू और आ, क्या नाम है इसका, नूरी, सोनू और नूरी अगर एक्स और वाई है आज इस टाइम, तो पांच साल पहले कितनी होगी, दोनों में से पांच पांच घटा देंगे, तो वही हम करेंगे। देखो एक्स माइनस पाँच, ये जो नूरी है वो पांच साल पहले कितनी थी, एक्स माइनस पाँच, और बराबर में सोनू कितनी थी, वाई माइनस पाँच। और ये दोनों बराबर कब होंगे, ये अभी बराबर नहीं है, ये बराबर तब होंगे जब जो नूरी है, आ, सॉरी सोनू है, देखो लिखा हुआ है नूरी की आयु सोनू की आयु की तीन गुनी, जो सोनू, ये सोनू का, सोनू की आयु हो गई और ये सोनू की आयु की तीन गुनी मतलब इंटू तीन, तो इससे ये नूरी इसकी बराबर हो जाएगी सोनू की आयु की, ठीक है। इसको तीन से गुणा कराओगे तब बराबर होगी, तभी हम ये बराबर का साइन लगा पाएंगे, वरना ये बराबर का साइन लगाने का मतलब ही नहीं रहेगा, ठीक है। अब पक्षांतर कर लेते हैं, तो यहाँ पर x माइनस वाई तो ऐसा कैसा रहेगा, ये ले लीजिए x एक्स माइनस पाँच और बराबर में इसका तीन का गुणा करा देंगे तो थ्री वाई माइनस फिफ्टीन, समझ गए, फिफ्टीन। अब देखो, अब ये कहते हैं, पहले इसको और सरल कर देते हैं, एक्स माइनस थ्री वाई, इस तीन को मैं यहाँ लेके आ रहा हूँ और इस पाँच को इधर लेके आ रहा हूँ, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, बराबर में माइनस पंद्रह और ये माइनस का पाँच इधर आएगा तो प्लस का पाँच बन जाएगा, समझ गए। और यहाँ पर देखिए समीकरण क्या बन रहा है, एक्स माइनस थ्री वाई बराबर का माइनस का दस, समझ गए। ये अपना समीकरण एक हो गया। इसी प्रकार समीकरण दो बना देंगे। समीकरण दो क्या होगा, देखो कंडीशन दो दूसरी जो होगी वही समीकरण दो बनाएगी। तो कंडीशन दूसरी, कंडीशन दो क्या हो गई, ये कह रहा है कि दस वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दो गुनी हो जाएगी। अब पांच साल पहले नहीं, दस साल बाद की बात कर रहा है। तो आज आज अगर नूरी दस साल एक्स साल की है, आज अगर नूरी एक्स साल की है तो दस साल बाद कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस दस। और ये सोनू की आयु की बराबर कब होगी, जब वाई प्लस दस, दस साल पहले दस साल तो जुड़ेगा, सो, नूरू में, सोनू में दस साल तो जुड़ गया दस साल बाद का। और ये बराबर कब होगा समीकरण, ये तब होगा जब दो का गुणा करेंगे, क्योंकि यहाँ पर प्रश्न दे रखा है कि नूरी जो है वो सोनू से दो गुनी हो जाएगी दस साल बाद, तो ये दो का गुणा करा दिया। अब इसको भी सरल कर देते हैं, ये तो यहाँ पर बन जाएगा एक्स प्लस टेन और बराबर में टू वाई, देखो दो का गुणा दोनों में हो जाएगा, इसमें भी और इसमें भी, तो टू वाई माइनस ट्वेंटी, समझ गए। अब यहाँ पर एक्स माइनस टू वाई बराबर, ये टू वाई को मैंने इधर भेज दिया और दस को उधर भेज दिया, तो ये माइनस का दस और ये माइनस का बीस, जो बीस था वो इधर लिख दिया है, जो दस था वो यहाँ का यहाँ पहले लिख दिया, ठीक है, फर्क कुछ नहीं है, पहले दस लिख दिया फिर बीस लिख दिया। अब देखो हुआ क्या, ये x हो गया, ये माइनस टू वाई हो गया और ये बराबर का माइनस का तीस हो गया, समझ गए। और ये अपना समीकरण क्या हो गया, दो, ये अपना समीकरण दो हो गया। देखो माइनस दस सही है ना, सही है, माइनस बीस भी सही है एकदम, तो ये अपना सवाल फिलहाल सही चल रहा है। एक सेकेंड, माइनस बीस कैसे आया, ये गलती कर दी मैंने। ये जो दो का इंटू दस होगा तो ये प्लस का ट्वेंटी होगा, कितना होगा, प्लस का ट्वेंटी, ये प्लस का ट्वेंटी चल रहा है, तो ये जो तीस है वो तीस नहीं होगा, गलती हो गई हमसे, ये प्लस का बीस और माइनस का दस जो होगा वो कट के प्लस का दस बन जाएगा, समझ गए, बीस में से दस गया तो ये दस बचेगा। अब ये समीकरण दो हो गया, ये समीकरण एक हो गया। अब क्या करेंगे हम, अब इनको सरल करेंगे। कैसे करेंगे, समीकरण एक और समीकरण दो को विलोपन विधि से सरल करेंगे। तो हम कर देते हैं भाई सीधा, यहाँ पर देखो समीकरण एक और दो को आराम से ऊपर नीचे लिख दो, ये लो मैं यहाँ लिख देता हूँ, x minus three y बराबर माइनस का दस और x माइनस टू वाई बराबर का प्लस का दस, प्लस का दस होगा, ठीक है ना, ये प्लस का दस होगा। अब देखो ये क्या है x, ये क्या है x, दोनों के गुणांक समान है, तो ये प्लस का है इसको माइनस का कर दो, ये माइनस का है इसका प्लस का कर दो, प्लस का है माइनस कर दो, मतलब घटाना है आपको। घटाने से क्या होगा, ये दोनों कट जाएंगे, ये थ्री वाई माइनस में से दो वाई गया, तीन में से दो गया, ये पीछे बचा एक, वो भी माइनस का क्योंकि माइनस पड़ा है, तो माइनस वाई बराबर ये माइनस दस और ये माइनस दस कितना हो जाएगा, माइनस का बीस, तो ये माइनस से माइनस कैंसिल, तो वाई का मान क्या आ जाएगा बीस वर्ष। कब? ये बीस वर्ष है सोनू की आयु, क्योंकि वाई हमने किसको माना था, सोनू को, और सोनू की आयु कितनी हो गई वर्तमान में, बीस वर्ष। अब इसी प्रकार ये जो मान निकाला वो समीकरण एक में रख दो या दो में भी रख सकते हो, मैं दो में रख रहा हूँ इस बार, तो ये समीकरण तीन हो गया। समीकरण तीन का मान समीकरण दो में रख दो, ऐसा लिख देना यहाँ पर, समीकरण तीन का मान समीकरण दो में रखने पर, रखने पर क्या होगा, y की जगह हम बीस लिख देंगे, तो ये समीकरण दो है अपना x minus two into y का मान क्या हो गया ट्वेंटी, तो ये लो ट्वेंटी, और उसके बाद में बराबर का प्लस का दस, तो x का मान क्या हो जाएगा दो इंटू बीस बराबर माइनस का चालीस बराबर प्लस का दस, और ये x बराबर ये माइनस चालीस यहाँ आएगा तो प्लस बन जाएगा, तो प्लस दस प्लस चालीस, तो x का मान अपना आ जाएगा पचास। क्या आ जाएगा पचास। तो ये जो x है वो है नूरी की आयु, तो नूरी की आयु कितनी हो जाएगी पचास वर्ष। प्रश्न क्या था पहले देख लेते एक बार वापस, सिर्फ इनके मान ज्ञात करने हैं या क्या करनी है। तो नूरी और सोनू की आयु कितनी होगी, तो नूरी की आयु है पचास वर्ष और सोनू की आयु है बीस वर्ष। समझ गए, ये अपना दूसरा प्रश्न था। तो गाइज आज की वीडियो में बस दो प्रश्न बहुत है, नेक्स्ट प्रश्न हम अगली वीडियो में करेंगे। क्या है ना, ज्यादा वीडियो डालूंगा तो आप इतना एक साथ पढ़ नहीं पाओगे, बोर हो जाओगे, तो इसलिए मैं एक एक प्रश्न करवा रहा हूँ। अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें और अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें गाइज। Thank you.
Vinay classes की प्लेलिस्ट के लिए आपको यूट्यूब के सर्च में जाना है, ऊपर लिखना है Vinay Classes और सर्च करना है। इसमें आपको मेरा चैनल दिखाई देगा, चैनल में आपको जाना है। इसके बाद में यहाँ पर देखो होम, वीडियोज़ और प्लेलिस्ट का ऑप्शन है। तो इस प्रकार से आप मेरी प्लेलिस्ट पा सकते हैं।